नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का exampathfinder में, जहां हम आपके लिए government jobs, competitive exams, admissions और वैकेंसी से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और अलर्ट लेकर आते हैं। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, आज की वीडियो में हम बात करेंगे microbiologist post के बारे में, जो झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन में होगी और ये Direct Recruitment के माध्यम से होगी। दोस्तों, पोस्ट है microbiologist. एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो आपके पास होनी चाहिए वो masters degree as well as graduation with honours in microbiology from any university established in India by law is essential. ज़रूरी वर्क एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए दोस्तों, वो है at least 3 year experience in food analysis in a food testing laboratory notified by the government of India. Application mode online और ऑफलाइन दोनों है दोस्तों। तो ऑफलाइन एप्लीकेशन भेजने के लिए यहाँ पे एक एड्रेस गिवन है जो है health, medical education and family welfare department, Ranchi, Jharkhand, जहाँ पे आप अपनी एप्लीकेशन भेज सकते हैं दोस्तों। इसी के साथ वैकेंसी सिर्फ 2 हैं, तो आप जल्द से जल्द अप्लाई करें और आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए आप इनकी वेबसाइट www.jpsc.government.in पर भी विजिट कर सकते हैं। तो जिस भी एप्लीकेशन मोड में आप कंफर्टेबल हो दोस्तों, आप वैसे अप्लाई कर सकते हैं। कोटा है शेड्यूल्ड ट्राइब्स और PWD के लिए। एज लिमिट है 21 से 35 साल। प्लेस ऑफ पोस्टिंग है दोस्तों रांची, झारखंड। जो एप्लीकेशन की स्टार्टिंग डेट है वो है 22 जनवरी 2022 और ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए जो लास्ट डेट है वो है 13 फरवरी 2022 और ऑफलाइन एप्लीकेशन के लिए जो लास्ट डेट है वो है 24 फरवरी 2022। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं इनके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में क्या है और अधिक जानकारी आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, फ़ी पैटर्न व अन्य के लिए आप नीचे दिए गए नोटिफिकेशन को विजिट कर सकते हैं। देखते हैं इनके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में क्या है। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन गिवन है, आप इसे गो थ्रू कर सकते हैं दोस्तों। इनका जो एग्जामिनेशन मोड है दोस्तों वो है ऑफलाइन और एग्जामिनेशन सेंटर जो है वो है रीजनल। यहाँ पे आपको क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस, recruitment के हिसाब से सब कुछ गिवन है दोस्तों। आपको यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, तो आप इसे अच्छे से गो थ्रू करें। ये इनकी वेबसाइट भी गिवन है यहाँ पे, और यहाँ पे आपको पूरा ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए आप कैसे कैसे अप्लाई कर सकते हैं वो सब कुछ गिवन है। तो आप इसे अच्छे से गो थ्रू करें दोस्तों। और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे फोरम community.exampathfinder पर भी विजिट कर सकते हैं। अगर आपकी कोई क्वेरी है या आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप नीचे दिए गए रिप्लाई बॉक्स में अपनी क्वेरी पूछ सकते हैं और हमारी कम्युनिटी के साथ डायरेक्ट इंटरेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करती हूँ आपको अधिक जानकारी मिल पाई होगी। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।